नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel physical education with Anil में। मैं आपका अपना अनिल चौधरी लेके आया हूँ नई वीडियो। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग आपका सरप्राइज रिवीजन टेस्ट ले रहे हैं, तो बिल्कुल सोच के जवाब दीजिएगा। काफ़ी स्पीड में वीडियो को कवर करेंगे। 50 क्वेश्चंस हैं, आपको अपना स्कोर बताना ही बताना है। जैसे आप लोग हर वीडियो में अपना होमवर्क बताते हैं, आज आपको 50 में से अपना स्कोर बताना है। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा अगर आप हमारे हरियाणा पेड ग्रुप या DSSSB पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो दिए हुए एक नंबर पे आप हमें संपर्क कर सकते हैं, हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। और DSSSB KVS NVS जो इन चीज़ों का ग्रुप है, उसमें हमने स्पेशल एक चीज़ निकाली है कि जो भी स्टूडेंट अब ज्वाइन करेगा तो वो अपने पर्टिकुलर एग्ज़ाम, जो भी उसका एग्ज़ाम है, जो भी उसका मोटिव है, उस एग्ज़ाम तक वो उस ग्रुप में परमानेंट रहेगा। जैसे अगर जो आज ऐड होता है DSSSB ग्रुप में, तो जब भी DSSSB का ग्रुप मतलब चलता रहेगा, जब उसका एग्ज़ाम होगा तब तक वो स्टूडेंट्स उसी में रहेगा। कोर्स जितनी भी बार होगा वो उस कोर्स को रिवाइज़ करेगा और अपनी परफॉर्मेंस को इन्हेंस करता ही करता जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आप जुड़ सकते हैं जिसको जुड़ना है, क्योंकि ये जो रिवीजन टेस्ट है ये दोनों के लिए है, ये हमारे पेड ग्रुप वालों के लिए भी है और साथ ही साथ जो हमारे फ्री व्यूअर्स हैं यूट्यूब पे, जो हमारी मतलब कि अच्छा लगता है, जिन्हें हमारा पढ़ाया हुआ थोड़ा मतलब कि वो उन्हें इससे यूज़फुल रहता है, हेल्प मिलती है, तो उनके लिए भी है। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ और थोड़ा स्पीड में चलेंगे हम लोग, ठीक है। आज स्लो नहीं चलेंगे, आज समझाते हुए नहीं चलेंगे, आज देखते हैं कि कौन बिल्कुल जो पीछे की चीज़ें हुई हैं चार पांच वीडियो की, वो किसके दिमाग में एकदम फिट है और किसके में नहीं है। तो स्कोर बताएगा, अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा और एकदम करेक्ट बताइएगा। चलिए पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। तो गैर संचारी रोगों के दो उदाहरण क्या हैं? What are the two example of non communicable diseases? तो साफ देख सकते हैं आप, कैंसर और हाई ब्लड उच्च रक्त रक्तचाप, तो ये नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेज है। जैसे कि पहला फ्लू दे रखा है, ये कम्युनिकेबल है, मिसल्स कम्युनिकेबल है, सोर थ्रोट कम्युनिकेबल है, तो आपका बी ऑप्शन एकदम करेक्ट रहेगा, टू ऑप्शन एकदम करेक्ट रहेगा। सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं, संचारी रोग की रोकथाम में निम्नलिखित में शामिल है सिवाय prevention of communicable disease includes the following except. तो प्रिवेंशन पूछ रहा है भाई, प्रिवेंशन में ईटिंग फास्ट फूड थोड़ी ना आएगा, मतलब कि फास्ट फूड खाना, फास्ट फूड खा के आप किसी चीज़ को रोक थोड़ी ना सकते हैं अपने मोटापे को, मतलब कि ये जो कम्युनिकेबल डिसीज़ है इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता इन सब चीज़ों से, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन, प्राथमिक चिकित्सा का अर्थ है, meaning of the first aid is. तो फर्स्ट एड का तो आप सभी लोग जानते हैं, तत्काल देखभाल, क्योंकि एम्बुलेंस को आने में थोड़ा टाइम लगता है, तो उसकी के लिए ये आपका फर्स्ट एड है, ठीक है दोस्तों, इमीडिएट केयर। चलते हैं नीचे, फोर्थ क्वेश्चन, सचिन तेंदुलकर को राजीव गांधी खेल रत्न में कब सम्मानित किया गया था? When was Sachin Tendulkar awarded with Rajiv Gandhi Khel Ratna award? तो दोस्तों क्या है फोर्थ का आंसर? सी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे। 1997 में सचिन तेंदुलकर जी को राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला था, जो कि हमारे स्पोर्ट्स में सबसे बड़ा अवार्ड माना जाता है। फिफ्थ क्वेश्चन, ज्योतिमय ज्योतिर्मय सिकदर ने किस एशियाई खेलों में दो स्वर्ण पदक जीते? 800 मीटर में जीता था और 1500 मीटर में जीता था। Jyotirmoy Sikdar won two gold medals in which Asian Games? तो दोस्तों कौन से थे वो एशियन गेम्स इनके? सही बताया आपने, 1998 एशियन गेम्स में दो मेडल जीते थे, दो गोल्ड जीते थे 800 मीटर में और 1500 मीटर में। पॉलिटिक्स में है ये, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Sixth question, Sachin Tendulkar, Viswanathan Anand and Edmund Hillary सभी ने किस वर्ष में पद्म विभूषण जीता? Sachin Tendulkar, Viswanathan Anand, Edmund Hillary all won Padma Vibhushan in which year? तो किसमें? 2008 में, 2008 में। और अभी फ़िलहाल में मैरी कॉम एक पह, मतलब कि पहली विमेन आप कह लीजिए, मतलब कि स्पोर्ट्स पर्सन है जिन्होंने पद्म विभूषण जीता है। और आई विश स्पीड सही चल रही होगी। कौन सा एथलीट अब तक का सबसे सजा हुआ ओलंपियन है? Which athlete is the most decorated Olympian of all time? तो सही बताया आपने, माइकल फिलिप्स। ठीक है दोस्तों, सबसे ज़्यादा मेडल्स हैं इनके पास। एट्थ क्वेश्चन देख लेते हैं, ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन ओलंपिक दोनों किस शहर में प्रथम बार होंगे? Which city is the first in the world to be awarded both summer and winter Olympics? तो दोस्तों बीजिंग एकदम करेक्ट आंसर है, सी ऑप्शन, और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हरियाणा पीटीआई वालों के लिए तो स्पेशली ऐसा क्वेश्चन आना ही आना है। ठीक है। नाइन्थ क्वेश्चन, सीखने का शास्त्रीय सिद्धांत किसके द्वारा दिया जाता है या दिया गया है? Classical theory of learning is given by, तो दोस्तों किसके द्वारा? सही बताया आपने, पेवलोव जी के द्वारा। पेवलोव जी के द्वारा ये क्वेश्चन कई बार करा चुका हूँ और बहुत ईजी है, तो आने के पूरे चांसेस हैं। टेंथ क्वेश्चन, मनुष्य के केशरोग स्तंभ के सही केशरोग सूत्र का चयन करें। Choose the correct vertebral formula of vertebral column of human being. तो क्या है दोस्तों, सही बताया आपने एकदम, टेंथ का आंसर डी रहेगा आपका। C seven, ten twelve, L five, S five और सी ओ फोर, मतलब कि सी से सर्विकल, टी एच से थोरेसिक, एल से लंबर, एस से सैक्रम और सी ओ से कॉकिक्स। इलेवेंथ क्वेश्चन, बच्चे की शिक्षा के लिए पहला स्कूल कौन सा है? Which is the first school for a child's development? तो सही बताया आपने एकदम। इलेवेंथ का क्या आंसर होगा दोस्तों? सी, परिवार। देखिए परिवार में सबसे पहले चीज़ें सीखता है बच्चा।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ट्वेल्थ क्वेश्चन, ऑस्टोपेनिया इज, मतलब ऑस्टोपेनिया क्या है? तो सही बताया आपने, कम हड्डी द्रव्यमान, लो बोन मास। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, थर्टींथ क्वेश्चन, यही स्तनपान करने, यदि स्तनपान करने वाली माँ को विटामिन डी की कमी हो जाती है तो नर्सिंग शिशु में कौन सी भी, कौन सी बीमारी विकसित होने की सबसे ज़्यादा संभावना है? If a bread, breast feeding mother becomes vitamin D deficient, what disease is most likely to develop in the nursing infant? तो विटामिन डी की कमी हुई है तो रिकेट्स होएगा आपका सबसे पहले। ठीक है दोस्तों, रिकेट्स बीमारी होती है विटामिन डी की कमी से। फोर्टीन क्वेश्चन, उसने 1997 और 2006 के सभी बैडमिंटन सीनियर राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीती। She won all the badminton senior national championship between 1997 and 2006। तो कौन है दोस्तों उनके बाद उनके डिस्क्रिप्शन हम दे तो अपर्णा पोपट जी हैं, बहुत बार बता चुके हैं, काफ़ी फेमस खिलाड़ी हैं। फिफ्टीन क्वेश्चन, एक मासी, एक मांसपेशी जो कार्रवाई में दूसरे की सहायता करता है उसे कहा जाता है। A muscle which assist another in action is called. तो दोस्तों क्या कहा जाता है? सिनर्जिस्ट कहा जाता है, जो हेल्प करता है। चलते हैं सिक्सटीन क्वेश्चन में, मानव शरीर में अपर्याप्त रक्त की पूर्त-, आपूर्ति को संदर्भ किया जाता है। Insufficient blood supply in human body is referred as, तो इस्केमिया कहते हैं उसको दोस्तों, याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डी ट्रिपल एस बी वालों के लिए। इस्केमिया कहते हैं उसको, इनसफिशिएंट आपका ब्लड जाए ह्यूमन बॉडी में हो जाए। सेवनटीन्थ क्वेश्चन, दिल की धड़कन के लिए अनुमानित समय की क्या आवश्यकता है? What is the approximate time required for a heart beat? तो एक हार्ट बीट के लिए 0.8 सेकंड का टाइम लगता है। काफ़ी इजी क्वेश्चन। एटीन क्वेश्चन, कुछ इंजेक्शन सामग्री दवा का तेजी से वितरण और किसी भी तरह के जोखिम के साथ उसे इंजेक्शन द्वारा प्राप्त नहीं किया जा सकता। Fastest distribution of some injectable material medicine and with no risk of any kind can be achieved by injecting it into. तो ये कह रहा है हमें कोई भी दवाई देनी है इंजेक्शन के द्वारा तो हम किस में देंगे, ये बोल रहा है ये। तो सही बताया आपने एकदम, बी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, नस में देंगे बिल्कुल, ठीक है, धमनियों में नहीं देंगे। नस पहले उसको दिल तक लेके जाएंगी और दिल मतलब कि आपका हृदय उसको सारी वेन, सारी आर्टरीज में मतलब कि सारी धमनियों में एक समान रूप से भेजेगा। ठीक है दोस्तों, उससे क्या है कि कोई रिस्क नहीं होगा, उस मेडिसिन से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। चलते हैं नीचे नाइनटीन क्वेश्चन पे। 2016 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में पहली बार किन दो खेलों को शामिल किया गया था? Which two sports were the first time included in 2016 Rio Summer Olympics? तो गोल्फ एंड रग्बी 7, ठीक है दोस्तों, गोल्फ एंड रग्बी 7।
ट्वेंटी क्वेश्चन, 1976 के मॉन्ट्रियल ओलंपिक्स में एकमात्र महिला प्रतियोगी कौन थी जिसका लिंग परीक्षण नहीं किया गया था? Who was the only female competitor in the 1976 Montreal Olympics not to have been subjected to a sex test? तो प्रिंसेस एनी, जो कि मैंने बता रखा है, इनकी बेटी हैं, मतलब कि एलिजाबेथ टू की बेटी हैं प्रिंसेस एनी, ठीक है। चलते हैं नीचे। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा केवल अंगूठे पर संभव है? Which of the following is only possible at the thumb? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैं काफ़ी बार बता चुका हूँ ये क्वेश्चन, तो सही बताया आपने, विपक्ष, अपोजिशन, ठीक है। ट्वेंटी टू क्वेश्चन, यांत्रिक लाभ है। तो दोस्तों यांत्रिक लाभ का फॉर्मूला क्या है? मैकेनिकल एडवांटेज इज, तो एकदम सही बताया आपने। हिंदी में बी ऑप्शन करेक्ट है, आउटपुट बल डिवाइडेड बाई इनपुट बल, output force divided by input force. और जितनी ज़्यादा वैल्यू आती है मतलब कि लीवर उतना ज़्यादा कारगर है उस चीज़ को करने में, उतना ज़्यादा यूजफुल है। तेईसवां क्वेश्चन, किस कशेरुको, कशेरुका में ओडोंटॉइड प्रक्रिया है? Which vertebra has odontoid process? तो हरियाणा पेड ग्रुप में करवाया था अभी, तो किस में है दोस्तों? एक्सिस में है, आज ही करवाया है ये, तो एक्सिस में है आपका, अक्ष में है, ठीक है दोस्तों। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन, कौन से खेल को स्ट्रोक मैंडिबल खेलों के रूप में भी जाना जाता है? Which games are also known as Stoke Mandeville games? तो पैरालंपिक गेम्स को जाना जाता है इस नाम से, Stoke Mandeville games. Twenty fifth question, पच्चीसवां क्वेश्चन, प्रेरणा का संज्ञानात्मक मूल्यांकन सिद्धांत किसके द्वारा आगे रखा गया था? Cognitive evaluation theory of motivation was put forward by, तो डेसी के द्वारा रखा गया था दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों के लिए, हरियाणा पीटीए और DSSSB के लिए। छब्बीसवां क्वेश्चन, डैश सिद्धांत मास्लो के जरूरतों के पदानुक्रम का विस्तार है। Dash theory is an extension of Maslow's hierarchy of theory. तो मैस्लो ने एक थ्योरी दी थी, इसका भी एक तरीके से एक्सटेंशन, मतलब कि इसको भी एक तरीके से मॉडिफाई करा है कौन सी थ्योरी ने? तो सही बताया आपने, ई आर जी थ्योरी, एकदम सही बताया आपने। सत्ताईसवां क्वेश्चन, स्वस्थ व्यक्ति के शरीर का कितना प्रतिशत भाग कंकाल की मांसपेशियों से बना होता है? What percentage of a healthy person's body mass is made up of a skeletal muscle? तो बी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे एकदम, ठीक है दोस्तों। 40 से 50% आपका स्केलेटल मसल्स से बना होता है। ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन, क्रिकेट के पहले लिखित कानून कब बने? First written laws of cricket were in, तो डी ऑप्शन करेक्ट है 1744, मतलब कि डी ऑप्शन 1744 में। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन, पदक जीतने वाले स्वतंत्र भारत के पहले एथलीट कौन थे? Who was the first athlete of Indian independent India to win a medal? तो कशा, तो कशाबा दादा साहेब जाधव जी थे पहले इंडिपेंडेंट स्वतंत्र, स्वतंत्र भारत के बाद के, मतलब कि इंडिपेंडेंट इंडिया के बाद के। अगर पहले की पूछी जाती कि भाई इंडिया की तरफ से ओलंपिक्स में पूछा है बस, ना कोई पहले ना कोई बाद में, और ऑप्शन में नॉर्मन रिचर्ड है, तो आप नॉर्मन रिचर्ड को एकदम सही टिक करेंगे।
थर्टी क्वेश्चन, एड्स वायरस शरीर में फैलता है इसके द्वारा। तो दोस्तों क्या है वो AIDS virus spreads in the body through? तो सही बताया आपने, हेल्पर टी कोशिकाएं, ठीक है, इनके द्वारा एड्स होता है हमें, मतलब कि इनमें एक तरीके से कमी आने लग जाती है, इनको हर्ट करने लग जाती हैं चीज़ें। तो थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन, इकतीसवां क्वेश्चन, अध्ययन और निदान के लिए रोगग्रस्त ऊतक के एक छोटे से हिस्से को निकालना डैश कहा जाता है। Extraction of a small section of diseased tissue to study and diagnose is called. तो क्या है दोस्तों, उसको बायोप्सी कहते हैं। एकदम सही सही बताया आपने, डिसीज्ड बोला है, डेड नहीं बोला है, मृत्यु एक तो मृत्यु <clears throat> ऊतक नहीं बोला है यहाँ पे, मृत ऊतक नहीं तो हम लोग ऑटोप्सी चूज करते। थर्टी टू क्वेश्चन, बत्तीसवां क्वेश्चन, तीन स्टंप की संयुक्त चौड़ाई उनके बीच छोटे अंतराल सहित है, combined with of the three stumps including small gaps between them is. तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, तो ए ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, नाइन इंचेस, ठीक है। तैंतीसवां क्वेश्चन, प्रतिरक्षा प्रणाली में एच आई वी एक खास तरह की कोशिका पर हमला करता है, यह कोशिका है। H I V attacks a certain kind of cell in the immune system which it which is it. तो सफ़ेद रक्त कोशिकाएं जिन्हें हम टी कोशिकाएं भी कहते हैं, जैसा कि मैंने ऊपर आपको बताया था, हेल्पर टी सेल्स। तो बी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे एकदम। चलते हैं नीचे, हेलमंड बैटरी टेस्ट का प्रयोग उपयोग किसके लिए किया जाता है? Helmand test battery is used for, तो किसके लिए किया जाता है दोस्तों? वॉलीबॉल के लिए करा जाता है। इसमें तीन टेस्ट होते हैं मेनली, बताया भी आपको पहले वीडियोस में। थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन, किस भारतीय क्रिकेटर ने आईसीसी विश्व कप 1983 के फाइनल में मैन ऑफ द मैच पुरस्कार जीता था? Which Indian cricketer had won the man of the match award in the final of ICC World Cup 1983? तो मोहिंदर अमरनाथ जी, लोग इसको गलत कर देते हैं, कपिल देव नहीं है इसके आंसर, मोहिंदर अमरनाथ हैं। Thirty six question, Johnson ability battery test किसके लिए है? Johnson ability test is for, तो दोस्तों बास्केटबॉल के लिए है जॉनसन एबिलिटी टेस्ट, काफ़ी पुराना टेस्ट है, कारगर टेस्ट है। थर्टी सेवन्थ, आईसीसी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? Who is the current chairman of ICC? तो दोस्तों देखो आज के दिन, मतलब अगर मैं तुरंत अभी की बात करूं तो इस टाइम पे कौन है, मैं आपको एक बार बता देता हूं। इस टाइम पे अब चेंज हो गए हैं, इंटरिम मतलब कि अभी अभी के लिए, मतलब कि जो टाइम अभी चल रहा है परमानेंट नहीं है वो, तो अभी चल रहे हैं इमरान ख्वाजा। हालांकि पेपर में ऑप्शन आना मतलब नास बराबर है, क्योंकि एंट्री में एकदम मतलब कि तुरंत के लिए है, आगे फाइनल नहीं है, परमानेंट नहीं है, इलेक्शन होने के इलेक्शन होंगे और नए चुने जाएंगे। तो शशांक मनोहर आता है अभी किसी पेपर में तो इसको चूज़ करें, और इमरान ख्वाजा आता है तो इमरान ख्वाजा को चूज़ कर लें, ठीक है दोस्तों।
थर्टी एट्थ क्वेश्चन, वॉलीबॉल में रोटेशन होता है, rotation in volleyball takes place in, तो काफ़ी अच्छे से समझा चुके हैं। रोटेशन जो होता है वो क्लॉकवाइज होता है, दक्षिणावर्त दिशा में होता है, और जो आपकी पोजीशन होती है प्लेयर्स की वो एंटी क्लॉकवाइज होती है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नीचे। भारतीय वॉलीबॉल टीम द्वारा अंतिम सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किस एशियाई खेलों में देखा गया था? Last best performance by Indian volleyball team was seen in which Asian Games? तो 1986 में लास्ट, मतलब कि सी ऑप्शन करेक्ट रहेगा यहाँ पे, उस टाइम सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस देखी गई है, सिल्वर आया था हमारा। ठीक है दोस्तों, फोर्टी क्वेश्चन, कम या कोई वृद्धि या गिरावट की अवधि या स्थिति, अ पीरियड और ऑफ और स्टेट ऑफ लिटिल और नो ग्रोथ और डिक्लाइन। तो प्लेट्यू कहते हैं इसको, हम पठार कहते हैं जब परफॉर्मेंस बढ़ नहीं रही है आपका, मतलब कि एक तरीके से आप जो भी चीज़ कर रहे हैं उसमें अच्छा नहीं हो रहा है। Forty first question, Prince of Wales Cup निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित हैं? Prince of Wales Cup is related to which of the following sports? तो दोस्तों किससे संबंधित है? आपने सही बताया, गोल्फ से संबंधित है एकदम, बी ऑप्शन करेक्ट रहेगा यहाँ पे। Forty two question, hockey stick किस तरह की लीवर प्रणाली है? What kind of lever system is a hockey stick? तो हॉकी स्टिक कौन सा है दोस्तों? क्लास थ्री लीवर है, मैं कई बार आपको बता चुका हूँ इस टाइप का एग्जाम्पल समझा के। ठीक है दोस्तों, फोर्टी थ्री क्वेश्चन, लोड को फलक्रम से दूर ले जाने के बाद भार उठाने के लिए आवश्यक प्रयास बढ़ता है, घटता है, समान रहता है या विपरीत रहता है? As the load is moved farther from the fulcrum the effort needed to lift the load. तो दोस्तों क्या होगा 43 का? सही बताया, इंक्रीज हो जाता है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 44 क्वेश्चन, मोटर सीखने में पठार क्या संज्ञानात्मक कारण है? The cognitive reason of plateau in motor learning is. तो क्या है दोस्तों, ए ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, एकाग्रता की कमी, lack of concentration. Forty fifth question, शारीरिक भाषा में हृदय की मांसपेशी को भी जाना जाता है। In anatomical language the heart muscle is also known as. तो क्या है दोस्तों करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे? ए ऑप्शन करेक्ट है, मायोकार्डियम। हिंदी में भी करेक्ट कर देते हैं मायोकार्डियम को, मायोकार्डियम। फोर्टी सिक्स क्वेश्चन, विश्व का पहला क्रिकेट क्लब कहाँ और कब बना, बनाया गया था? Where and when was the world's first cricket club formed? तो दोस्तों कब बना था दोस्तों? तो सेवनटीन सिक्सटीज़ में बना था, हैम्बल्डन में। ठीक है, याद रखें। और एक और क्लब है सबसे फेमस, इससे क्वेश्चन आना बनता ही बनता है, एमसीसी। ठीक है दोस्तों, तो ये कब बना था? तो ये आपका 1787 में बना था, याद रखें, इंपॉर्टेंट है काफ़ी। चलते हैं नीचे, फोर्टी सेवन्थ क्वेश्चन, प्रशिक्षण विधि जो एराइथ्रोपोइटिन के स्तर को बढ़ाती है, training method which elevates the level of erythropoietin.
तो डी ऑप्शन करेक्ट है, उच्च ऊंचाई प्रशिक्षण, high altitude training. Forty eighth question, रक्त में प्लेटलेट्स की सामान्य संख्या प्रति माइक्रोलीटर माइक्रोलीटर डैश प्लेटलेट्स होती है। The normal number of platelets in the blood is dash platelets per microlitre. तो सही बताया आपने एकदम, क्या है दोस्तों, बी ऑप्शन करेक्ट है, डेढ़ लाख से लेके चालीस लाख, ठीक है। चलते हैं नीचे, फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन, काफ़ी लास्ट तक आ चुके हैं हम लोग। आई विश वीडियो आप अभी तक देख रहे होंगे। अगर मैं पढ़ाने की क्षमता रखता हूं तो आप में पढ़ने की क्षमता तो होनी ही होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा सही ढंग से मेल नहीं खाता है? Which of the following is not correctly matched? तो डी ऑप्शन करेक्ट है, इनमें से कोई नहीं, ठीक है, क्योंकि ये सारे के सारे ठीक हैं। इराइथ्रोसाइट्स को हम आरबीसी कहते हैं, ल्यूकोसाइट्स को हम डब्ल्यूबीसी कहते हैं और थ्रोम्बोसाइट्स को हम प्लेटलेट्स कहते हैं। अब आ जाते हैं आज की लास्ट क्वेश्चन पे। एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया, तब amateur athletic federation of India का गठन डैश की पहल पर डैश में किया गया था। Athletics Federation of India then amateur athletic federation of India was formed in dash at the initiative of. तो किसका इनिशिएटिव था दोस्तों? प्रोफेसर जी डी सोंधी और महाराजा यदविंद्र सिंह। और कब बनी थी? तो 1946 में, ठीक है, याद रखें। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराएं आज दोस्तों। तो I wish आपको वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पढ़ाई बस यूं ही लगे रहें। पेपर की चिंता ना करें कि कब होगा, क्योंकि लोग, हम जानते हैं, देखो हम टीचर हैं, हम पढ़ाते हैं तो हमें पता है कि लोग कितनी मेहनत कर रहे हैं, लोग दिन रात कर रहे हैं। हम जैसे पेड ग्रुप में टॉपिक कराते हैं और उसका एमसीक्यू लेते हैं, एमसीक्यू ख़त्म होते ही हम पे मैसेजेस की लाइन लग जाती है कि नेक्स्ट टॉपिक क्या है सर, हमें बता दो, हमें पढ़ना है। तो यही करंट सब में होना चाहिए, सिर्फ ये नहीं कि पेड ग्रुप वालों में ही, यही करंट आप में भी होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। Have a nice day, bye bye.